नमस्ते, मैं doctor Shravan Kumar Jannu, consultant gastroenterologist and hepatologist, Care Hospitals Malakpet से हूँ। मैं आज constipation के बारे में आपके पास आया हूँ। Constipation होती है जो कब्जी होती है, कब्जी का डेफिनेशन ये होती है जो बंदा तीन से कम मोशन एक हफ्ते में जा रहे। सो, इनके बहुत सारे क्लासिफिकेशंस होती है जिसके पेशेंट को नॉर्मली होती है पेट फूलना होती है, पेट में पेट सूजन आ जाती है, पेशेंट ठीक से पास नहीं करना होता है दो तीन दिन तक, तीन चार दिन तक, ये ये वाली बहुत दिक्कत देती है पेशेंट को और पेशेंट का health health भी ठीक से नहीं रहता है। सो, पेशेंट को ना जो constipation होती है, लाइक पेशेंट का ये भी एक है मार्केट में जो पेशेंट बहुत सारा चूरन लेने लगती है जिससे उनको पेट साफ हो जाती है। ये चूरन लेने से एक दो दिन ठीक लगता है, उसके बाद फिर से वो दिक्कत आना शुरू कर देते हैं। पेशेंट के लिए ये constipation को देखना बहुत इम्पोर्टेंट होती है पेशेंट को। और constipation में ना जो मोशन मोशन जाने की तरीका होती है जो पेट से बड़ी आंत में आ जाती है, जो लार्ज इंटेस्टाइन बोलते हैं, उधर पूरा पानी ऑब्जर्व करके मोशन बनते रहता है। सो, अगर ये पास करने के तरीके में कहीं कहीं रुकावट आ गया, ये पास करने के तरीके में जही रुकावट आ गया, जो पास करने में थोड़ी दिक्कत आ गया, जो नर्व की प्रॉब्लम हो सकती है, पेरिस्टालसिस कम होने की हो सकती है या कुछ रुकावट आ सकती है। एंड अदर कोई बात होती है, एक पेल्विक फ्लोर बोल के रहती है जिसकी ना जिसकी वजह से अगर आप मोशन भी पास करने लगती है बट एनस को ओपन नहीं कर पाते, जिससे हम स्टूल पास करना बहुत दिक्कत वाली बात होती है। सो, ये वाली चीज़ों को देखना पड़ेगा और एवेल्युएट करना बहुत इंपॉर्टेंट होती है। लोग अक्सर ये चूरन और काउंटर से वो लैक्सेटिव्स लेने लगती है, ये अच्छी हमेशा अच्छी बात नहीं होती है बिकॉज बहुत टेम्पररी रिलीफ होती है। लोगों को ज, जो कुछ भी डायबिटिक पेशेंट्स होती है, जो कुछ भी हाइपोथायराइड थायराइड पेशेंट्स होती है, ये सारे लोगों को दो, दो, थोड़ा बहुत डायबिटीज ट्रीट करे और और पेशेंट को थायराइड ट्रीट करने से थोड़ा बहुत ठीक हो जाता है। एंड बाकी बंदे जो कुछ भी जिसको भी रुकावट आती है, रुकावट के साइंस ये होती है कि पेट फूलने लगती है और उल्टी होने लगती है, उल्टी में ना जैसे बहुत बड़ा बैड स्मेल आने लगती है और पेशेंट को ऐसे रिलीव नहीं होती है और बहुत रुकावट होती है। ये वाली चीज़ ना कैंसर का संभावना हो सकती है और ये स्ट्रक्चर हो सकते हैं जो टीबी के कारण हो सकती है या क्रॉन्स डिसीज बोल के एक इन्फ्लेमेटरी डिसीज होती है उसके कारण हो सकता है। सो, कभी कभी पॉलिप्स हो सकता है। पेशेंट को ये सारी चीज़ें जानना बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसके लिए हम जो कुछ भी होते हैं ब्लड टेस्ट करते हैं, ब्लड टेस्ट में देखते हैं और स्टूल के सैंपल्स को देखते हैं और उसमें हम एक दो तरीके होती है, एक तो कोलोनोस्कोपी करते हैं एंड एक सीटी स्कैन करते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है जिस जिस तरीके से इसको constipation हो रहा है। एंड पेशेंट जो खासकर के एल्डरली लोग होते हैं उसको स्टूल पास करना बहुत दिक्कत होती है क्योंकि उसकी उम्र के हिसाब से मजल का स्ट्रेंथ कम हो जाती है, ये पेल्विस फ्लोर डिसिनर्जिया बोलते हैं। उसको हम थोड़ा बहुत एक्सरसाइजेस बताते हैं और उसको थोड़ा बहुत फीडबैक मैकेनिज्म से ये वाली दिक्कत से हम बाहर ला सकते हैं। इससे बहुत सारे रिलीफ मिलेगा खास करके एल्डरली लोगों को जो बहुत कॉन्सेंट्रेट होती है, जिसके constipation का सिम्टम्स बहुत दिक्कत करती है उनको।